Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं NBCC कार में, जो कि हमारे ही मेंबर ने रिक्वेस्ट किया है। तो ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको भी एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हो। इंडेक्स व्यू के लिए आप हमारा Telegram chennal ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। इस टाइप के फ्री लर्निंग ट्रेड्स वहाँ पर आपको मिल जाएंगे, शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म स्टॉक सेशंस मिल जाएंगे, तो ये जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। फिलहाल अगर हम स्टॉक की बात करते हैं, मैंने टॉप से आपको सेलिंग दिया है। जब ये वाला कैंडल बनाया था इसने ग्रीन, और टॉप पर ही मैंने कहा था कि हो सकता है एक बाउंस थोड़ा बहुत आपको देखने के लिए मिले, 80% तक रिकवरी करे, लेकिन उसके बाद अगर सेलिंग आता है तो ये फिर ये गैप फिल करके रुकने वाला नहीं है। आपको कम से कम यहाँ पर 108 या करीब 95 और मैक्सिमम हम जो प्लान कर सकते हैं वो 80 का लेवल होगा जो दिख सकता है। ठीक है, उस टाइम में स्प्लिट से पहले ये लेवल्स अलग थे। ये जो टॉप था वो करीब 210, 211 के आसपास का टॉप था और ये सारे लेवल्स चेंज थे। मैं प्राइसन के अकॉर्डिंग बात कर रहा हूँ, ये सारे, अ, जो लेवल्स हैं, क्योंकि प्राइसन बेसिस पर ही मैंने आपको दिया था। तो सेम कंडीशन है, अभी हम 80 के लेवल तक ऑलरेडी आ चुके हैं। यहाँ से बाउंस किया है और जस्ट एक बाउंस है, इसीलिए मैं इसको बाउंस बोल रहा हूँ। इस टाइप, इस चीज़ को याद रखिएगा, रिवर्सल नहीं है। मैंने ये बाइंग में भी कहा था, यहाँ पर कुछ न्यूज़ भी बनाया था 1200 करोड़ के आसपास का कि ऑर्डर मिला है, ये मिला है, वो मिला है। मैंने आपको पहले भी कहा था ऑर्डर बुक से बहुत ज़्यादा कुछ होता नहीं है, ये दिखाने के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि मार्केट यूफोरिया में चल रहा है। तो ठीक है, आप जो भी लॉजिक मारोगे वो सही होगा, क्योंकि हर दिन तो मार्केट बाइंग के लिए जा रहा है। तो किसको पता चल रहा है कि ये चीज़ सही है कि नहीं है। आज क्या हुआ है, ऑर्डर बुक आज भी सेम है स्टॉक्स का। जो स्टॉक्स आज 50-50% डाउन है, आज आप उनका ऑर्डर बुक उठाकर देख लो तो ऑर्डर बुक तो आज भी सेम है। फिर क्या हो गया, फिर स्टॉक कैसे फॉल कर गया? तो ये चीज़ समझना पड़ेगा कि ऑर्डर मिल जाना कोई बड़ी बात नहीं होती है, काम मिल जाना बड़ी बात नहीं है। आप काम को कैसे कर रहे हो और उस काम से कैसे पैसे बना रहे हो वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, उसके बेसिस पर कितना ग्रो आप कर रहे हो वो इंपॉर्टेंट है, ना कि ऑर्डर मिलना। आपने एक शोरूम ओपन किया है तो उसमें कस्टमर आना बड़ी बात नहीं है, उस कम-, कस्टमर से आप कितना प्रॉफिट जनरेट कर पा रहे हो वो बड़ी बात है। कस्टमर आ रहा है और जा रहा है तो वो आपका लॉस ही करके जा रहा है, फिर वो आपका प्रॉफिट करके नहीं जा रहा, क्योंकि आपके शोरूम का कुछ ना कुछ तो बेसिक कॉस्ट है वैसे भी। तो अगर उसके परचेसिंग से आपको कोई प्रॉफिट नहीं बन रहा है तो इन आपको रिजल्ट में लॉस मिल ही रहा है वहां पे, क्योंकि आपका इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी का बिल जाएगा, अलग-अलग चीज़ों के जो भी एक्सपेंस होंगे वो सब जाने वाले हैं। तो सेम कंपनी के साथ है, कंपनी भी जो प्रोडक्ट या जो उनका काम है वो अगर उसको ऑर्डर मिल रहा है तो वो ऑर्डर मिलना, उसको प्रॉफिट में कन्वर्ट करना, ये पूरा प्रोसेस है। ठीक है, तो ऑर्डर मिल जाना बड़ी बात नहीं होती, मैंने आपको पहले भी कहा था। जब स्टॉक लिस्ट है किसी, अ, मार्केट में तो वो डिमांड और सप्लाई के ऊपर भी चलता है, सिर्फ फंडामेंटल के ऊपर नहीं चलता। अगर फंडामेंटल के ऊपर चलता तो जो गवर्नमेंट कंपनी है जो आज इतना अंडर वैल्यूड है इतने सालों से, वो ऐसे नहीं होते, वो फेयर वैल्यू पर ऑलरेडी चल रहे होते वहां पे। जिसका 20 का, 25 का, 30 का पी है, उसका पी आज के डेट में 8 का है स्टॉक का, इंडस्ट्री पी 30 का है। तो इतना डिफरेंस फिर इसमें क्यों है, ये स्टॉक क्यों ग्रो नहीं कर रहा वहां पे?
इसमें भी प्रॉफिट है। कंपनी के अकाउंट अगर आप उठाकर देखो कि कई सारी कंपनियां मैं आपको खुद आपको शेयर कर सकता हूँ, ऐसी कई कंपनियां हैं जो प्रॉफिट बना रही हैं, ठीक ठाक प्रॉफिट बना रही हैं, वो आज भी बहुत अंडर वैल्यूड है, आज भी उसके स्टॉक को ट्रेड नहीं करते हैं लोग, नहीं कर रहे हैं बाइंग। तो सिर्फ फंडामेंटल के ऊपर, सिर्फ न्यूज़ के ऊपर स्टॉक चलेगा जरूरी नहीं है। डिमांड और सप्लाई बहुत बड़ी बात है। अगर पब्लिक का इंटरेस्ट नहीं है तो नहीं खरीदा जाएगा, अगर किसी बड़े ट्रेडर का नहीं है मन खरीदने का तो नहीं खरीदेगा, सीधी सी बात है, ठीक है। और जब सेलिंग होना है तो वो होना है, फिर वो फंडामेंटल कितना ही अच्छा होता रहे, कितना ही अच्छा न्यूज़ आता रहे, वो नहीं जाएगा बाइंग के लिए। सेम कंडीशन है, ये जस्ट एक बाउंस है, मैंने आपको पहले भी कहा है इस टाइप के बाउंस में ट्रैप मत होना। फिलहाल रेजिस्टेंस के ऊपर ट्रेड कर रहे हैं उसको आप डिनाई नहीं कर सकते हो, ये हमने ब्रेकडाउन दिया था, हमारा रेजिस्टेंस जोन है, इसके ऊपर हम ट्रेड कर रहे हैं। तो यहाँ से अगर अब ये रिवर्सल दे रहा है तब हम बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं शॉर्ट टर्म बाइंग, जिसमें करीब वन हंड्रेड टेन फिफ्टीन के आसपास का आपको रेजिस्टेंस ये टारगेट देखने के लिए मिल जाएगा। इतना हम मिनिमम टारगेट रख सकते हैं अगर ये यहाँ से रिवर्सल देता है। अगर यहाँ से कंटिन्यू दे रहा है, मतलब कंटिन्यू सेलिंग के लिए जा रहा है, तब ये वाला जो रेंज होगा ये इसका वॉलेटाइल और साइडवेज रेंज बन जाएगा कुछ टाइम के लिए, जब तक कि इसका ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन नहीं होता है। आने वाले टाइम में अगर ब्रेकडाउन देता है तो आगे के लेवल्स मैंने ऑलरेडी मार्क करके अभी के लिए दिए हुए हैं। फिलहाल करंट लेवल पर शॉर्ट टर्म बाइंग नहीं बनेगा, तो वेट करो एक अच्छा प्राइस एक अच्छे रिवर्सल का। जब रिवर्सल दिखता है तब हम यहाँ पर बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं। अगर हम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की बात करें तो मैंने आपको पहले भी कहा था कि ये बॉटम के आसपास कहीं पर जब वीडियो दिया था कि अच्छे लेवल्स हैं, अभी भी ले सकते हो। और आने वाले टाइम में अगर ये सत्तर रुपये अस्सी अस्सी रुपये से नीचे अगर मिल जाता है, अस्सी से सत्तर की रेंज में, तो वो बेस्ट लेवल होगा अगर हमें लॉन्ग टर्म बाइंग करना है। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हो। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.